प्रिये छात्रों नमस्कार आज हम कक्षा 11 के छात्रों के लिए गणत का एक प्रशन समझा रहे हैं यह प्रशन NCRT की कक्षा 11 की गणत की हिंदी संस्क्रण से के पाठ पुस्तक्सिल लिया गया है यह प्रशन एक्सरसाइज नमबर 3.1 का तीसरा प्रशन है जो पेज नमबर 62 पर है के लिया तो आज का हमारा प्रशन है एक पहिया एक मिनट में 360 अंस पर कमण करता है तो एक सेकंड में कितने रेडियन माप का कौण बनाएगा तो पहली बात तो यह है कि यहां पर जो आपका 360 डिग्री दिया हुआ है ये कुछ गलत है अगर आप 360 डिग्री मानेंगे प्रशन तब भी हो जाएगा तब उसका अर्थ दूसरा लगाया जाएगा लेकिन पुष्टक में जो उत्तर दिया है उस उत्तर से अगर आप अपने उत्तर को मिलाना चाहेंगे उस आंसर से अपने आंसर को मिलाना चाहेंगे तो यहां पर होना चाहिए केवल 360 तो यहां पर यह जो देदी का निसान लग गया है यह धोके से गलत लग गया है तो आप अगर देदी का निसान को हटा देंगे तो आप फिर प्रस्ण को इस पकार से पढ़ेंगे एक पहिया एक मिनट में 360 परकमल करता है तो एक सेकंड में कितने रेडियन माप का कॉल बनाएगा कहने का मतलब यह है कोई एक पहिया है वह अपने धुरी के चारों तरब भूम रहा है और एक मिनट में 360 परकमल करता है है परकम माने होता है चक्कर तो एक मिनट के अंदर वैं 360 लगा लेता है तो प्रिशन में आप से पूछा गया है कि कि एक सेक्डी कें अंदर वैं कितने रेडियन माप का कॉन बनाएगा तो देखिए एक मिनट में 360 लगाता है या परकमल करता है तो हमने लिखा एक मिनट में पर एक क्रिमन बराबर तीन सो साथ यह जो हमने लिखा है इसका मतलब यही है कि एक मिनट के अंदर पईया जो है तीन सो साथ चक्कर लगाता है अब आप जानते हैं एक मिनट बराबर होता है साथ सेकंड के तो आप इस एक मिनट के इस्तान पर अगर 60 सेकंड लगा देंगे, तो यह आपकी लाइन जो है, परवर्तित होकर हो जाएगी, 60 सेकंड में पर एक क्रिक्मल बरावर 360, एक मिनट में कहिए, 360 पर लगाता है, यह कहिए, साथ सेकंड में लगाता है, तो लों का मतल्ब एक ही हो भी हो वो हमसे प्रश्ममें फूचा गया है एक स्बसक्रेसने कितने रेडियन मापका सब्सक्राइब को यहां से जिव हमारे लिए परकुमून नेकल तो एक एक शेकरण के अंदर क्तने परकुन bit लगाएगा इसके लिए क्या करेंगे, हम dari शेक भाग कर देंगे triangle, शेकिन पर मोह, बाते एंद एक Mommy तो 360 बटे 60 को या या चूब सेकंट परकुन बरावर 360, इसलिए एक सेकंड परकुन बरावर 360 साथ बटे साथ आप किसी पकार से समझ लीजिए आपको कॉंसेट्ट के लिए होना चाहिए अब इसको हमकार देंगे यहां पर छे आ जाएंगे हमारे तो इसका मतभी हुआ पईया जो है एक सेकंड के अंदर छे चकर लगा लिता है तो इसका मतभी हुआ कि हमने लिग दिया एक सेकंड में परिक्रमरा वर्च है यह हमारा यह मालूम पड़ गया कि पईया एक सेकंड में कुल कितने चकर लगाता है अब हमसे चकर तो पूशे नहीं है यह तो पूशा नहीं है कि एक सेकंड में कितने परिक्रमर कर लगाता है उसने यह पूचा है एक सेकंड में कितने का कोड़ बनाता है तो हम जानते हैं एक परकण में एक कोड़ बनता है वह बनता है तीन सो साफ अंस के डिग्री के अगर हम डिग्री में ना पएंगे तो तो दो पाई रेडियन तो जब एक चक्कर में, एक परकड में दो पाई रेडिन का कॉड बनाता है तो साज में, छै में कितने मनाये गए, यह निकलना है तो छै से मलटिप्लाई कर देंगे तो इसका मतलब यह हुआ, एक सेकंड में बनाया गया कॉड बराबर 6 पाई कोडिको और फी और फीन निकालना है तो अच्छा था गुणा कर दी यहां पर हमने निकालना होता तो यह पर तीन सव बान गुमता है यह कई दो पाई डिल हूंता तो मतलब यह कि है इसलिए हम यह वाला मान लगाएंगे यह वाला मान नहीं लगाएंगे इस प्रकार से आपका प्रश्णी हल हो जाता है कि एक सेक्ड में बनाये गए कौन कीमा प्रेडिन में आ गई बारे पाई रेडियन और यह आपका आंसर हो गया इस प्रकार से आपको सभी बातें जो हैं भली प्रकार से इस्प्रक्ष्ण होना चीए, सही तरी की भासा लिखिए आप, अभ्यास करिए, आपकी सोन्यों सबाज आएगा, नमस्कार, धन्यवाद.